नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूं। तो एक मुहावरा याद आ गया इस बार जो bigg boss marathi season 3 की नॉमिनेशन हुई है उसके ऊपर। वो मुहावरा है कि बकरे की मां कब तक खैर मनाएगी। जी हाँ दोस्तों, नॉमिनेशंस की बात करेंगे, वोटिंग ट्रेंड की बात करेंगे कि नॉमिनेशंस के बाद आप किसको ज़्यादा और किसको कम वोट कर रहे हैं, ये सब बातें करेंगे, मगर साथ में इस मुहावरे का मतलब भी समझेंगे। चलिए शुरू करते हैं, मगर पहले गुजारिश है आप सबसे जिन्होंने अभी तक चैनल को Subscribe नहीं किया है कर लीजिए। साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो दोस्तों एक ऐसा जो कंटेस्टेंट इस बार नॉमिनेट हुआ है जो डिजर्व करता था पिछले दो नॉमिनेशन से और उसको आना चाहिए था नॉमिनेशन में, क्योंकि उनका योगदान इतना नहीं दिखाई देता है। जिस रुआब से, जिस बातों से वो सामने आए थे और आए थे हीरो बन के कि मैं हीरो हूं, इतने सालों से काम कर रहा हूं, वहां से लगा था कि ये बहुत ही बड़ी चीज करेंगे bigg boss में इस, इस बार सीजन 3 में मराठी में। तो ये सब चीजें हम सोच रहे थे, मगर वो कुछ कर नहीं पाए और पिछले 2 हफ्तों से वो नॉमिनेशन से बचते आए, इसीलिए वो bigg boss के घर में है, मगर इस बार वो बच नहीं पाए। इसलिए मैंने कहा कि बकरे की मां कब तक खैर मनाएगी। तो इस बार जो नॉमिनेशन में आ गए हैं वो है आविष्कार। जी हाँ, आविष्कार का नॉमिनेशन में आना बहुत बड़ा खतरा है, खतरे की बात है। तो आविष्कार के साथ साथ जो और 6 लोग नॉमिनेट हैं उनकी भी बात कर लेते हैं, जैसे कि गायत्री नॉमिनेट है, विशाल नॉमिनेट है, स्नेहा नॉमिनेट है, सोनाली नॉमिनेट है, जय नॉमिनेट है। तो ये सारे नॉमिनेशन में हैं, मगर आविष्कार का नॉमिनेशन में आना बहुत बड़ा खतरा है उन्हीं के लिए। इसलिए वोटिंग ट्रेंड की अगर हम बात करें कि आविष्कार को वोटिंग ट्रेंड में हम कहाँ पे लेके आते हैं, कहाँ पे आप लोगों ने उनको रखा है अपने वोट्स के जरिए, तो बात आपकी बिल्कुल सही है। तो आविष्कार आते हैं नंबर 7 के ऊपर, यानी कि सबसे नीचे बूट शर्ट सब पहन के बैठे हैं दरवाजे पे बाहर निकलने के लिए, उनको इतने कम वोट पड़ रहे हैं दोस्तों। तो सबसे नीचे जो नंबर है वो है आविष्कार का, उनको सबसे कम वोट पड़ रहे हैं। अब आविष्कार से ज्यादा और बाकी लोगों से कम किस कंटेस्टेंट को नंबर ऑफ वोट पड़ रहे हैं, वो है गायत्री। गायत्री आती है नंबर 6 के ऊपर, यानी कि आविष्कार और गायत्री दोनों ही पूरी तरह से तैयार हैं बाहर निकलने के लिए लोगों के हिसाब से, वोटिंग के हिसाब से, क्योंकि उनको वोट बाकी लोगों से कम पड़ रहे हैं। अब 5वें नंबर पे जो कंटेस्टेंट आती है उनको पहले काफी वोट पड़ रहे थे, मगर इस बार उनको कम वोट पड़ रहे हैं दोस्तों, क्योंकि उनका कंट्रीब्यूशन नहीं दिखाई दे रहा है शो के अंदर, bigg boss शो मराठी जो 3 सीजन शुरू हुआ है उसके अंदर, तो इसलिए उनको पहले से कम वोट पड़ रहे हैं। पहले वो कुछ करती भी थी, अब वो कुछ खास नहीं कर रही है, क्योंकि होता क्या है कि जैसे जैसे सीजन आगे बढ़ता है एक्सपेक्टेशंस भी बढ़ती हैं, लोग सोचते हैं कि कुछ और करें, मगर वो कुछ करती नजर नहीं आती है। जो उनकी fan following, set fan following है वही उनको वोट कर रही है, इसलिए वो इस बार नंबर 5 पे आ गई हैं। तो नंबर 5, नंबर 6 और नंबर 7 के खिलाड़ी यानी कि स्नेहा, आविष्कार और गायत्री ये है डेंजर जोन में, इनमें से कोई भी घर से बाहर हो सकता है। अब बात करते हैं सेफ जोन की, यानी कि ऊपर के चार कौन से खिलाड़ी हैं जिनको इन तीनों से ज्यादा वोट पड़ रही हैं। तो नंबर चार पे अगर मैं बात करूं तो नंबर चार पे सोनाली पाटिल आ गई हैं। सोनाली जो काफी कह सकते हैं कि बैलेंस होकर गेम को खेल रही है, टास्क में वो ज्यादा एग्रेशन नहीं दिखाती। एग्रेशन इन द सेंस कि जो लड़ाइयां होती हैं, जैसे कि गायत्री ने जिस तरह से उनको पनिशमेंट में उनको मिली है ये नॉमिनेशन, जैसे उन्होंने किया है, उसी हिसाब से सोनाली बहुत संयम के साथ खेलती नजर आती है, इसलिए लोगों को पसंद भी आ रही है। और साथ में उनके जो विशाल के साथ दोस्ती हो रही है उसको भी लोग पसंद कर रहे हैं, इसलिए सोनाली को वोट पड़ रहे हैं दोस्तों, और वो चार नंबर पे आती है सेफ जोन में। सोनाली के बाद हम बात करते हैं नंबर तीन पे कौन आता है। तो नंबर तीन पे आते हैं दोस्तों विकास पाटिल। सोनाली पाटिल के बाद विकास पाटिल आते हैं। विकास जब नॉमिनेट हुए थे, जब राजा जी ने उनको नॉमिनेट कर दिया था तो बहुत रोए थे, ऐसे रो रहे थे जैसे अभी उनको बाहर भेज देंगे bigg boss. तो ये बहुत कमजोरी है विकास की कि वो अपने आप को अंडर एस्टिमेट कर रहे हैं कि मैं अच्छा नहीं खेल रहा हूं, मुझे लोग बाहर निकाल देंगे। तो ये गलत बात है, ये उनको बहुत ज्यादा नेगेटिव लेके जाएगी, उनके कॉन्फिडेंस की धज्जियां उड़ाएगी। उनको ये कॉन्फिडेंस रखना चाहिए अपने ऊपर, या फिर ये कह सकते हैं कि ये करके उन्होंने लोगों का दिल जीता है कि नॉमिनेट हो गया, अब थोड़ा रो लूंगा तो लोगों के वोट मिलेंगे। तो अगर ऐसा है तो बिल्कुल सही है विकास जी, आपकी स्ट्रेटजी काम आ गई और आप नंबर तीन पे सेफ हो रहे हैं और आपको सेफ जोन में रखा जा रहा है ऑडियंस के द्वारा इस वोटिंग ट्रेंड में। तो अब नंबर दो की बात करते हैं कि नंबर दो पे कौन है। नंबर दो पे जय है। जय ने भी काफी कुछ किया है, काफी टास्क खेलते हैं, एग्रेशन भी आता है, गुस्सा भी आता है, लड़ाई झगड़ा भी होता है, मगर लोग उनको बहुत पसंद कर रहे हैं। पर्सनैलिटी अच्छी है, रियल दिखते हैं, जो भी करते हैं दिल से करते हैं, चाहे वो कुछ भी हो। तो उनका स्नेहा के साथ जो स्नेह चल रहा है वो भी लोगों को अच्छा लग रहा है। तो ये सारी चीज़ों को अगर मिलाते हैं तो उनको काफ़ी सारे वोट्स आ रहे हैं। तो ये नंबर दो पे सेफ हो रहे हैं, यानी कि बिल्कुल भी बाहर निकलने की इनकी अभी जो है गुंजाइश नहीं है। तो नंबर दो पे सेफ हो रहे हैं जय। और इसके बाद नंबर वन पे जो हमेशा ही रहते हैं वो है विशाल। नॉमिनेट होते रहते हैं, हर हफ्ते नॉमिनेट हुए हैं, ऐसा कोई हफ्ता नहीं जिसमें विशाल नॉमिनेट ना हुए हों, मगर हर बार वो वोटिंग ट्रेंड में नंबर वन पे रहते हैं और सेफ होते जाते हैं। और टॉप टेन जो आपने देखा होगा उसमें भी उनका नंबर वन ही रहता है, यानी कि कहना गलत नहीं होगा, ये काफी सहज स्वभाव के साथ और बहुत ही तरीके के साथ गेम को खेल रहे हैं, काफी नजर आ रहे हैं टास्क में भी, अदरवाइज भी सब कुछ करते नजर आ रहे हैं। तो विशाल की गेम काफी ज्यादा लोगों को पसंद आ रही है क्योंकि वो रियल लग रहे हैं। तो ये थे दोस्तों वोटिंग ट्रेंड, जिसमें चार लोग सेफ जोन में हैं, तीन लोग जो हैं डेंजर जोन में हैं। जो सेफ जोन में है वो है विशाल, जय, विकास और सोनाली। जो डेंजर जोन में है वो हैं आविष्कार, स्नेहा और उनके साथ साथ है गायत्री। तो ये है वोटिंग ट्रेंड दोस्तों। आप बताइए अब आगे इसको किस तरह से आपको चेंज करना है, क्या करेंगे चेंज, क्या वोट्स आप किसी और को भी देंगे अपने कंटेस्टेंट को छोड़ के? तो देखते हैं क्या होता है अगला वोटिंग ट्रेंड। मगर फिलहाल वोटिंग ट्रेंड में यही है वोटिंग जो हम देख रहे हैं, जिसकी हमने आपसे बात की है। कैसा लगा आपको बताइएगा comment करके, और देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.